हेलो स्टुडेंट्स, नव भाटी परिवार में आपका स्वागत है आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास एट का मैज का टॉपिक है क्वाडरी लिटर तो इसको स्टार्ट करने से पहले हम जान लेते हैं कि इस चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ेंगे इसमें हम का शेप्ट, पॉलिगं, टाइप्स ओफ पॉलिगं और एंगल जैसे इंटिरीर एंगल, एक्स्टिरीर एंगल के होते हैं यह सब हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं तो स्टार्ट के हैं हम पॉलिगं से पॉलिगर इसको बोलते हैं जब कोई तीन या तीन से ज़्यादा साइड जब आपस में मिलकर एक क्लोज शेप बना लेती है तो उसको हम बोलते हैं पॉलिगर अ क्लोज शेप मैड अप आप त्री ओर मोर देन फ्री साइड इस कॉल पॉलिगर जब कोई तीन या तीन से ज़्यादा साइड आपस में मिलती है और एक क्लोज शेप यह अप इतना आपको ऐक फ्लोज शेप बना लेती हो उसको क्या बोलो गया उस शेप को आप नाम दोगे पॉलिगर और पॉलिगर में कौन-कौन से आएगे जैसे 3 से जादा साडस किसमें होती है, 3 साडस किसमें होती है, 3 से कम जैसे इस तरह कोई एंगल स्फेमें डो बन जाएंगे, कोई चीचाहिड होती हैं, तो 3 से जादा साडस किसमें आक़ ऑन में Ferraur, questionable, hexagonal, pentagonal, यह सब किसमें हैंगे, polygon में तो इसके example क्या दे सकते है आप football, football में जो इस types की structure होती है, hexagonal, ठीके, इससे तो मिलका बना होता है, तो football, honeycomb, board, जैसे हमारा ये board है, ये क्या है, rectangle shape में है, तो ये भी एक polygon है, क्यों, क्योंकि इसकी कितनी है, 4 side है, और हमने क्या पढ़ाया है, इस definition में, कि तीन या तीन से ज्यादा sides होगी, तो उसको हम क्या नाम देंगे, polygon का नाम देंगे, जैसे हमारे जुब में tiles होती है, tiles में कितनी side होगी, उसकी 4 side होगी, तो उसको हम polygon बोलेंगे, honeycomb जो होता है, जब आप shape देखोगे, तो कुछ इस तरह की shape होती है, ये आपस में जुड़ी होगी होती है, आपस में इस तरह से जुड़ी होगी, तो इनको आप क्या नाम दोगे, polygon, तो ये सब हो जाएंगे, polygon के examples, अब हम देखेंगे, कि 3 side होगी, 4 side होगी, तो यो कौन-कौन से type के polygons बनेंगे, उनको हम क्या नाम देंगे, अब हम बढ़ेंगे, number of sides और types of polygon, अगर 3 side मिलकर कोई shape बना रही है, तो वो क्या होगा, triangle, उसको क्या नाम देंगे, हम triangle, ये क्या है, triangle भी एक polygon होता है, अगर कोई 4 side आपस में मिलकर कोई close shape बना रही हो, shape क्यों नाची है, हमेशा close रही है, कोई close shape बना रही हो, तो उसको हम कहेंगे quadrilector, ठीके, और अगर 5 side मिलकर कोई shape बना रही हो, उसको हम नाम देंगे, pentagon, अगर कोई 6 side मिलकर आपस में close structure बना रही हो, उसको हम नाम देंगे Hexagorn फिर है साथ साइड मिलकर एक शेप बनाएं तो उसको हम नाम देंगे Heptagon या Septagon आज साइड मिलकर आपस में कोई structure बना रही है शेप बना रही है उसको हम नाम देंगे Octagon अगर साइड क्या है 9 है तो उसको हम नाम देंगे Nona गोर और अगर 10 साइड में कर कोई close shape बनानी है तो उसको हम नाम देंगे दैका गॉर्ण तो यह होगा हमारे types of polygon and number of sides इसी polygon में 10 से ज्यादा side हो तो उसको हम N से denote कर रहे हैं कि N का मतलब क्या हो सकता है 1, 2, 3, sorry 3 से start होगे न 3, 4, 5, कितिने भी हो सकते हैं 3 या 3 से ज्यादा sides ठीक है तो उसको हम नाम देंगे N साइड पॉलिगल अब हम देखेंगे कि पॉलिगल में interior angles और exterior angles किस तरह से लिखते हैं जिसे कोई shape है इस तरह से हमने यह shape ले ले ली ठीक है इसके अंदर के side जो angles बनेंगे चाहिए हो कितने के भी हो तो वो क्या होंगे अंदर वाले interior angle क्या होंगे interior angle ठीक है और अगर कोई shape इस तरह से हो ठीक है इस तरह से कोई shape जारे हो इसको थोड़ा इस तरह से बना रहते हैं इस तरह से कोई shape हो तो यहाँ angle यहाँ कोई angle बन रहा है तो वो क्या होगा exterior angle क्या होजाएगा exterior angle क्यों अगर किसी closed shape के अंदर बन रहा हो तो उसको बोलेंगे हम interior angle अगर closed shape, closed shape तो यह तनी हो गई इसके अंदर बाले angles को तो हम क्या बोलेंगे interior और इसके बाहर यह क्या बाहरी तरह बन रहा है तो इसको हम बोलेंगे exterior angle important definitions पढ़ेंगे जैसे vertex of angle या फिर adjacent of angles, interior angles, exterior angles या फिर line segment इसको बोलते हैं adjacent side क्या होती है, diagonal क्या होता है यह सब हम definition पढ़ेंगे तो first हमने लिया है vertex of polygon कोई में polygon है या कोई में shape है उसका vertex क्या होता है उससे पहले हम देखेंगे यह क्या है एक line है Line का पंदी है जब कोई 2 points आपस में किसी रेखा गवरा मिला दी जाते हैं तो वो क्या होगी एक line और अगर यह line क्या है इस तरह से है मतलब एक side end point है और एक side कहीं भी वो infinite तक जा सकती है तो इसको हम क्या बोलते है लाइन segment इसको हम नाम देते है लाइन segment तो इसको हम use क्यों कर रहे हैं यहां पे क्योंकि vertex क्या होता है कोई भी line segment है कोई भी line है उसका जो end point होता है उसको हम बोलते है vertex क्या समझें यहां से कोई भी line है उसका जो end point है उसको हम नाम देते है vertex ठीक है तो पॉलिगर की वर्टेक्स क्या होगी कोई भी नाइन सेग्मेंट होगी उसकी जिस भी साइट से मिलकर बना है पॉलिगर जिस भी साइट से मिलकर बना है तो यह क्या है? A point, B point, C point और D point तो यह जो इसके end points है A, B, C and D यह इसके हो जाएंगे वर्टेक्स, ठीक है? यह point है हमारे पास adjacent vertex adjacent vertex का मतलब है कि common end point जैसे इस तरह से कोई हमारे पास shape है, ठीक है? इस तरह से हमारे पास कोई shape है यह हमने माल लिया A, B, C, R, D तो यह जो common end point है इसका end point यह रहा इसका end point यह रहा और इसका यह रहा A क्या है? A, B, A, C और A, D का common point है तो common end point को हम नाम देते है adjacent vertex ठीक है? the end point of the same side of the polygon are known as the adjacent vertex of the polygon हमारे पास interior angle, exterior angle, adjacent angle interior angle हमने क्या लिया था? interior angle हमने लिया था कोई भी close shape है उसके अंदर जो angles बन रहे है वो क्या हो जाएंगे? interior यह हो जाएंगे interior angle और अगर यह shape उस तरह से हो तो बाहर के side रहा एंगल बनता है वो हो जाता है exterior angle यहां से हमें बात समझ में आती है कि interior angle और exterior angle क्या होते हैं? अब हम पढ़ेंगे कि adjacent angle हम किसको बोलते हैं? adjacent angle क्या होता है? कोई भी दो angle हो तो अगर उनका vertex common हो vertex मतलब उनका जो line segment है जहां से यह end point जो है जहां से यह बन रहे हैं वो common हो ठीक है? तो उसको हम क्या बोलेंगे? adjacent angle यह A point जो है वो इस line का और इस line का common point है और यहां पर जो angles बनेंगे वो क्या होंगे? adjacent angles होंगे इस point में हमारे पास diagonal and parallel axis diagonal क्या होता है? जब कोई दो vertex जैसे कोई shape बनेंगें मिलता है इस तरह से इसमें कोई दो vertex जो है इस तरह से मिले हुए हो ठीक है? उसको क्या बोलोगे? diagonal diagonal क्या होता है? जब यह दो parts में divide कर दे या तो इस side से या फिर इस side से ये क्या हो जाएंगे? इनको हम बोलेंगे diagonals क्यों बोला? हमने क्योंकि diagonals क्या होता है? aligned segment joining any two non-consecutive vertex of polygon मतलब क्या है? कि कोई भी दो vertex ये क्या है? ये इदर जोड दिया इसको यहां से यहां जोड दिया इसको तो ये क्या हो जाएंगे? diagonals हो जाएंगे फिर है हमारे पास parallel lines parallel lines क्या होती है? कोई भी lines कुछ इस तरह से हो इस तरह से हो तो उनको मतलब line segment हो जो infinite तक जा सके और कभी भी आपस में न तकराएंगे parallel lines ऐसी lines होती है कि ये continue चलती रहती है लेकि आपस में कभी भी एक दूसरे को intersect नहीं करती है एक दूसरे को काटती नहीं है और ना ही एक दूसरे से ये मिलती है ऐसी lines को हम बोलते है parallel lines को पढ़ेंगे curve and its type curves क्या होती है? curves एक ऐसा set होता है line का जो आप form भी कर सकते हो मतलब बना भी सकते हो या फिर इनको कोई line को जो continuous line होती है उनको आपस में जोड़के भी बनाई जा सकती है ये graph पे या फिर कोई भी other surface हो उसको भी बनाई जा सकती है लेकिन आपको यहां देखना है कि curve और line लाइन हमेशा straight होती है लेकिन curve कोई यह एक हो curve इस तरह भी हो जाएगी कैसे भी यह curve हो सकती है तो curve में जैसे circle आ गया क्योंकि इसमें combustory होता है कि line क्या हो straight हो और curve क्या होते है curve straight line में भी हो सकते है या फिर इस तरह भी हो सकते हैं, ये दो तरह की होते हैं, open curve and closed curve, जो curves होती हैं, वो तीन कैट की होती है, first है open curve, second close curve, और third होती है simple closed curve, तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे open curve, open curve क्या होती है, does not cross at any point, ये ऐसे इस तरह से होगी, कि ये एक दूसरे को cross ना करें, मतलब कोई भी point ऐसा नहीं होगा, जब ये आपस में cross करेंगी, मतलब क्या है, कि इनका starting point और end point ये नहीं होगा, beneath and end points do not join together, आपस में, जैसे ये कहां से start हो, यहां से, और end point का है, यहां पे, तो ये आपस में नहीं होगा, इसका मतलब ये क्या है, open curve, इसमें भी यहां से start हो, इसका end point क्या है, यहां पे, तो ये भी नहीं होगा, ये भी क्या आगया, open curve में, इसका भी begin point और end point सेम नहीं है, तो ये आजाएगा open curve में लेकिन close curve क्या होती है इसका कोई भी end point नहीं होता है मतलब आप find नहीं कर पाऊगे कौम सा end point क्योंकि इसका starting point और end point दोनों एक ही point पर अगर मिलते हैं begin and end point at the same point जैसे यहां से start हुआ यहां से गया और वापिस यहीं आ गया circle है, square है इनमें आप पता नहीं लगा सकते हैं कि इसका कौम सा end point है क्योंकि यहां से start होता है वापिस वहीं आके stop हो जाता है इसको हम बोलते हैं closed curve, simple closed curve, simple closed curve क्या होता है इसमें कोई भी खाग ऐसे नहीं होगी जो अपने आपको cross करें या तो square हो जाएगा, circle हो जाएगा या फिर इस type की structure हो जाएगी, कभी भी एक दूसरे को cross नहीं करेंगी मतलब इस type से कोई भी structure इसमें नहीं होगी सिर्फ एक ही curve होगा इस तरह से या फिर इस तरह से ठीक है, इसको हम बोलेंगे, simple closed card, open card में क्या था, open card में हमने पढ़ा था, कि उसमें कोई भी end point या फिर starting point आप पता लगा सकते हो, close card में हमने पढ़ा, कि ये पूरी तरह से close होती है, और इसमें end point और begin point क्या होता है, same point पर होते हैं, जहां से start होती है, वहीं पर आके stop हो ज होती है, और simple close करके होती है, इसमें कोई भी cross point या फिर ऐसा कोई भी point नहीं आएगा, जब ये अपने आपको cross करेंगी,